नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। दोस्तों, आज मैं एक ऐसी इंस्टेंट मिठाई की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे घर में रखे सिर्फ दो सामान के साथ हम 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर लेते हैं और ये व्रत उपवास में भी खा सकते हैं और एक बार बना लो और बिना फ्रिज में रखे इसे 15 दिन तक खा सकते हैं। ये इतनी अल्ट्रा सॉफ्ट बनकर तैयार होती है कि इसे मुंह में खाते ही ये बिल्कुल घुल जाती है। जब कभी आपके घर में अचानक मेहमान आने वाले हों तो आप इसे फटाफट बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस इंस्टेंट मिठाई को हम कैसे बना करके तैयार करते हैं। दोस्तों, उसके लिए कोई भी एक बर्तन सेट कर लीजिएगा। मैंने एक बॉल में ये मलाई ले ली है। मैं हमेशा मलाई को ढक्कन वाले बर्तन में रख करके फ्रीज़र में स्टोर करती हूँ। मलाई खट्टी नहीं होनी चाहिए। सेम उसी बॉल से नाप करके तीन चौथाई बॉल मैंने ये चीनी ले ली है। चीनी आप थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम भी कर सकते हैं। और दोस्तों, ये गार्निशिंग के लिए मैंने कुछ बादाम और काजू लिए हैं, इनको दो फाड़ी कर लिए हैं। और ये तीन छोटी इलायची हैं, इसके दाने निकाल करके इनको मैंने क्रश कर लिया है। इलायची मिठाई में ज़रूर डालें, स्वाद तो बढ़ता है, उसके अलावा इस डाइजेशन में हेल्प करती है। अब मैंने एक लोहे की कढ़ाई ली है, उसमें सबसे पहले चीनी डाल दी है, साथ में ये मलाई भी डाल दी है और लगातार चलाते हुए इसे हमें पकाना है, क्योंकि मलाई हमेशा कढ़ाई में नीचे स्टिक कर जाती है। और दोस्तों ध्यान रहे, हमें ये मिठाई नॉन स्टिक में कभी ना बनाएं, क्योंकि इस मिठाई को हमें लगातार चलाते हुए खुरचते हुए बनाना होता है। तो इस दौरान आपकी नॉन स्टिक कढ़ाई का जो ऊपरी सतह होती है वो ख़राब हो जाएगी और हमारी हेल्थ के लिए भी वो सही नहीं होगी। देखिए, एक बार चीनी मलाई बहुत लिक्विड हो जाती है, लेकिन अब हम इस समय थोड़ा सा गैस का फ्लेम बढ़ा लेंगे और लगातार इसे चलाते हुए गाढ़ा होने तक हमें इसे पकाना है। दोस्तों, फ्लेम उतनी ही रखें जितना आप कंट्रोल कर सकें, क्योंकि हमारी मिठाई नीचे स्टिक नहीं होनी चाहिए, वरना इसमें जलने के निशान आ जाते हैं। देखिए, हमारी मिठाई गाढ़ी होना स्टार्ट हो गई है। अब हम फ्लेम थोड़ा सा धीमी कर लेंगे और इसे इसी तरह पकाएंगे। देखिए, और भी हमारी मिठाई जो है गाढ़ी होना स्टार्ट हो गई है और इस तरीके से चारों तरफ से खुरच खुरच के हमें इसे पकाना है, कहीं से भी जलना नहीं चाहिए। इस दौरान क्रश की हुई इलायची डाल देंगे और लगातार चलाते हुए हमें और इसे गाढ़ा होने तक इसे पकाना है। देखिए दोस्तों, लगभग 10 मिनट हुए हैं और इसने कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दिया है, यानी कि हमारी मिठाई के लिए ये बन कर के तैयार है। और मैं कैमरे को पास ले जा कर के आपको दिखाती हूँ। देखिए इसमें हल्की हल्की जाली पड़ गई है। इसका मतलब हमारी मिठाई बहुत ही सुपर सॉफ्ट बनकर तैयार होगी। ये एक स्टील की प्लेट को मैंने घी से ग्रीस करके पहले से तैयार रखा है। अब तैयार सामग्री को इसमें डाल दूँगी। करछी पे जो मिश्रण लगा है उसे भी चम्मच की मदद से हटा लूँगी और चम्मच से इसे दबाते हुए एकसार कर लूँगी। दोस्तों, कितनी मिठाई मोटी या पतली बनानी है वो उसके अनुसार आप बर्तन ले लीजिएगा। चम्मच से इस तरीके से मैं ऊपर की सतह को बिल्कुल स्मूथ कर लूँगी। देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गई है। आप इसे चाहें तो चांदी के वर्क से गार्निश कर सकते हैं या ऐसे ही तैयार कर सकते हैं, लेकिन यदि चांदी का वर्क लगाएंगे तो हम उसे व्रत में नहीं खा सकते हैं। तो मैंने ये बादाम लिए हैं, उससे इसे गार्निश कर दूंगी। देखिए मैंने बादाम लगा दिए हैं और चम्मच से इसे अच्छी तरह से प्रेस कर दूंगी ताकि बादाम इसके अंदर अच्छे से सेट हो जाएं। काटेंगे तो ये बाहर नहीं निकलेंगे। लीजिए हमने सभी बादाम सेट कर दिए हैं। अब इसे थोड़ी देर के लिए मैं सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। लगभग 10 मिनट बाद हल्की सी सेट हो गई है, लेकिन अभी गर्म है। इसी समय इसे मैं कट कर लूँगी। यदि पूरी तरह से ठंडी हो जाएगी तो हमारी बर्फ़ी अच्छी शेप में कट नहीं होंगी, काटते समय ये बहुत बिखरेंगी। तो लीजिए मैंने इसे चौकोर शेप में कट कर लिया है। अब इसे आधा घंटे के लिए मैं सेट होने के लिए छोड़ दूँगी और लगभग हमें आधा घंटा हो गया और देखिए ये अच्छी तरह से सेट हो गई हैं। आइए इसके पीस निकाल करके दिखाती हूँ। तो सबसे पहले साइड के पीस निकाल लेती हूँ, देखिए इस तरीके से। और देखिए आप दोस्तों कितने सुपर सॉफ्ट बन करके तैयार हुई है। मैंने कहा था ना ये बहुत सुपर सॉफ्ट बन करके तैयार होगी। अब मैं इसके दूसरे पीस निकाल करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी शानदार हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है। बस इसी तरीके से मैं एक एक करके सभी पीस निकालूंगी और प्लेट में रखती जाऊंगी। लीजिए हमारी शानदार malai barfi बन करके तैयार हुई है। तो दोस्तों मेरी बताई गई रेसिपी के अनुसार आप भी इस मिठाई को ज़रूर बनाइएगा। बस कुछ बातों का ध्यान रखिएगा, मलाई खट्टी नहीं होनी चाहिए। मलाई जब भी आप स्टोर करें तो डीप फ्रीज़र में ढक्कन वाले बर्तन में रखें और मिठाई बनाने से एक घंटे पहले मलाई को बाहर निकाल लें ताकि ये सॉफ्ट हो जाएगी। देखिए कितनी सुपर सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। आइए मैं इसका जायका आप तक पहुंचाती हूँ। दोस्तों वाह, बहुत ही मेल्ट इन माउथ मिठाई बनकर के तैयार हुई है। तो दोस्तों आप भी बनाइएगा और बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक और अच्छी सी स्वादिष्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।